Delhi university की तरफ से कल की डेट में बड़ी ही अच्छी Recruitment आई है। काफ़ी सारी वैकेंसियां हैं अलग अलग क्वालिफिकेशन के लिए। इनके बारे में बिल्कुल विस्तार से सारी जानकारी इनके डिटेल्ड ऑफिशियल Notification के माध्यम से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की जाएगी। अगर आप Delhi में किसी गवर्नमेंट जॉब का इंतजार कर रहे थे तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें। तो इस Recruitment की तरफ बढ़े उससे पहले एक अपडेट आपको और दे देता हूं। यूपी में जो पीजीटी टीजीटी टीचर्स की Recruitment आई हुई थी उनका ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस अभी रुका हुआ है। अगर आप ट्राई कर रहे हैं वेबसाइट पर जाके और आवेदन नहीं कर पा रहे हैं तो आप बिल्कुल भी परेशान न हो, क्योंकि अभी टेम्परली अनअवेलेबल है ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस। ये देखिए एक विज्ञप्ति भी जारी की गई है इससे जुड़ी हुई उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड प्रयागराज की तरफ से तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस को। तो तेरह तारीख से ही ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस रुका हुआ है। विज्ञापन संख्या एक बटे दो हज़ार बीस और दो बटे दो हज़ार बीस का, जो कि टीजीटी और पीजीटी टीचर्स की Recruitment थी। तो इनके बारे में अपडेट आएगी निकल के, जब भी ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस शुरू होगा हम आपके साथ शेयर कर देंगे। बाकी अभी देख लेते हैं Delhi university की तरफ से जो Recruitment आ रही है, काफ़ी सारी अलग अलग वैकेंसियां हैं। पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए। एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं है। Delhi university के रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग ही आपको सैलरी इसमें मिल जाएगी और सिलेक्शन प्रोसेस भी वही होगा। अब देखते हैं वैकेंसियों की डिटेल। मिनिस्ट्रियल वैकेंसियां भी हैं, टेक्निकल भी हैं, काफ़ी सारी पोस्ट हैं। असिस्टेंट रजिस्ट्रार की दो वैकेंसियां हैं, एक ओबीसी के लिए और एक पीडब्ल्यूबीडी के लिए। तो कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप यहां देख लीजिएगा। पे स्केल है लेवल टेन, अपर एज लिमिट है पैंतीस साल। सेक्शन ऑफिसर एक वैकेंसी लेवल सेवन है, scale of pay, upper age limit पैंतीस साल। सीनियर असिस्टेंट छह वैकेंसियां हैं, लेवल सिक्स, अपर एज लिमिट तीस साल। फार्मिस्ट एक vacancy, level five, upper age limit तीस साल। असिस्टेंट छह वैकेंसियां, लेवल फोर, अपर एज लिमिट तीस साल। स्टेनोग्राफर दस वैकेंसी, पे लेवल फोर, अपर एज लिमिट सत्ताईस साल। Junior Assistan तेरह वैकेंसी, लेवल टू है पे स्केल, सत्ताईस साल upper age limit. Driver ordinary grade दो वैकेंसियां, लेवल टू, अपर एज लिमिट पैंतीस साल। इसके बाद टेक्निकल में है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की एक पोस्ट है, लेवल सिक्स, अपर एज लिमिट तीस साल। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट चार वैकेंसियां हैं, लेवल सिक्स, अपर एज लिमिट तीस साल, इन सभी की तीस साल है। इसी तरह से टेक्निकल असिस्टेंट की दस वैकेंसियां हैं, लेबोरेटरी असिस्टेंट की एक पोस्ट है, लेबोरेटरी अटेंडेंट की आठ वैकेंसियां हैं। इसके बाद नर्सिंग में नर्सिंग ऑफिसर की पांच वैकेंसियां हैं, लेवल सेवन, अपर एज लिमिट पैंतीस साल। लाइब्रेरी अटेंडेंट की एक वैकेंसी है, लेवल वन, अपर एज लिमिट तीस साल। तो ये है वैकेंसियों की डिटेल। ऑफलाइन आपको इनके लिए आवेदन करना होगा और जहां तक आवेदन करने की अंतिम तिथि है वो है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में पब्लिकेशन डेट से तीस दिन के अंदर अंदर आपको इनके लिए आवेदन करना होगा। और जो पब्लिकेशन डेट है वो है चौदह नवंबर। चौदह नवंबर दो हज़ार बीस के एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये Notification जारी किया गया है।
और आपको अपनी एप्लीकेशन भेज देनी है joint registrar VP chest institute university of Delhi north campus Delhi, यहाँ पे भेजनी है। और एप्लीकेशन फॉर्म आपको ऑफिशियल वेबसाइट vpci.org.in यहाँ पे मिल जाएगा। ये देखिए, ये है official website Vallabh Bhai Patel chest institute university of Delhi की Recruitment का सेक्शन है। यहाँ पे ये देखिए, ये एप्लीकेशन फॉर्म भी अवेलेबल है यहाँ पे, और यहीं पे इसका डिटेल्ड Notification भी अवेलेबल है। व्यू एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करके आप सारी जानकारी ले सकते हैं। और क्लोजिंग डेट यहाँ दे दी गई है, ये देखिए 13 दिसंबर 2020 तक आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। आप एक से भी ज़्यादा पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं, पर हर एक पद के लिए आपको अलग-अलग एप्लीकेशन फॉर्म जमा कराने होंगे। एप्लीकेशन फॉर्म ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है। अब देख लेते हैं इन सभी की eligibility condition as per university of Delhi UGC rules and regulation. पहली पोस्ट है असिस्टेंट रजिस्ट्रार की। इनके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन है good academic record with masters degree with at least 55% marks और its equivalent grade of B in the UGC seventh point scale. और कुछ डिजायरेबल क्वालिफिकेशन दी गई है। इसके बाद अगली वैकेंसी है सेक्शन ऑफिसर। इनके लिए ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। कुछ डिजायरेबल क्वालिफिकेशन भी मांगी गई हैं। Diploma certificate of minimum 6 month duration in computer application, office management, secretarial practice, financial management, accounts और इट्स इक्विवेलेंट डिसिप्लिन। और उसी के साथ साथ अगर आपके पास एक्सपीरियंस भी है अपने रिलेटेड वर्क का तो और अच्छी बात है। इसके बाद सीनियर असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से और किसी भी डिसिप्लिन में, और वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। इसके बाद फार्मिस्ट के लिए बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए फार्मेसी में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन से, या फिर ten plus two plus two year diploma in pharmacy अगर आपके पास है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, और आपका रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए स्टेट फार्मेसी काउंसिल के पास। अगली वैकेंसी है असिस्टेंट की। इसके लिए ग्रेजुएट किसी भी रिकॉग्नाइज्ड और किसी भी डिसिप्लिन से पर कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद स्टेनोग्राफर के लिए टेन प्लस टू आपने कर रखी हो, शॉर्ट हैंड की स्पीड 80 वर्ड पर मिनट आपकी हो और टाइपिंग स्पीड 35 वर्ड पर मिनट हो इंग्लिश की। शॉर्ट हैंड स्पीड 60 वर्ड पर मिनट भी चल जाएगी आपकी, 30 वर्ड पर मिनट हिंदी की अगर टाइपिंग स्पीड आपके पास है तो। Knowledge of computer, diploma in computer and और office management and secretariat practice, तो ये डिजायरेबल है, असेंशियल है ये ऊपर वाली क्वालिफिकेशन। इसके बाद अगली वैकेंसी है Junior Assistant की। इसके लिए टेन प्लस टू आपने कर रखी हो और आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए इंग्लिश की 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी की 30 वर्ड पर मिनट, और कंप्यूटर पे आपकी ये टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। इसके बाद ड्राइवर ऑर्डिनरी ग्रेड के लिए टेन प्लस टू आपने कर रखी हो या फिर ग्रेजुएशन हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी में से, और आपके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए, 3 साल का मोटर ड्राइविंग का एक्सपीरियंस भी आपके पास होना चाहिए।
इसके बाद अगली वैकेंसी है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की। तीन साल का डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में आपके पास हो और दो साल का experience as a junior engineer और works assistant electrician in a university research institute PSU engaged in construction activities private organisation of repute. तो ये है क्वालिफिकेशन। इसके बाद अगली वैकेंसी है senior technical assistant. Post graduate degree आपके पास होनी चाहिए या फिर बी बी टेक होनी चाहिए रेलिवेंट सब्जेक्ट में, या फिर bachelor's degree in relevant subject with two year experience, या फिर three year diploma in relevant subject with five year experience. तो इनमें से कोई एक qualification. Post graduate degree B B tech हो आपके पास रेलिवेंट सब्जेक्ट में, या आपके पास बी बी टेक है, बैचलर्स डिग्री है कंसर्न सब्जेक्ट में और दो साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या तीन साल का आपके पास डिप्लोमा है रेलिवेंट सब्जेक्ट में और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। काफ़ी सारी आपके पास ऑप्शंस हैं। इसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट के लिए बैचलर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए रेलिवेंट सब्जेक्ट में और दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए रेलिवेंट फील्ड का, या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए रेलिवेंट सब्जेक्ट में, या फिर B B tech in relevant subject, या फिर तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए रेलिवेंट सब्जेक्ट में, चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली वैकेंसी है लेबोरेटरी असिस्टेंट के। टेन प्लस टू आपने कर रखी हो साइंस स्ट्रीम के साथ, या फिर ग्रेजुएशन हो किसी भी रेलिवेंट सब्जेक्ट में। इसके बाद लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए टेंथ आपने कर रखी हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। इसके बाद नर्सिंग ऑफिसर के लिए बीएससी ऑनर्स नर्सिंग में अगर आपने कर रखे तो आवेदन कर सकते हैं, या फिर रेगुलर कोर्स बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग कर रखा है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ आपका रजिस्ट्रेशन भी होना चाहिए एज ए नर्स और midwifery with state nursing council, या फिर आपने डिप्लोमा है जनरल नर्सिंग या मिडवाइफी में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। Registered as a nurse, nurse और midwifery with state nursing council and one year experience in minimum 50 bedded hospital after acquiring the educational qualification mentioned at B1 above। तो ये क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या जो बी सेक्शन में क्वालिफिकेशन दी गई है ये आपके पास है तो भी आप इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। लाइब्रेरी अटेंडेंट के लिए टेंथ आपने कर रखी हो, सर्टिफिकेट होना चाहिए लाइब्रेरी साइंस में, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन से। तो ये क्वालिफिकेशन थी। बाकी इन सब का सिलेक्शन प्रोसेस दिया गया है और सिलेबस वगैरह, तो ये आप सभी जानकारियां इसके डिटेल्ड Notification के माध्यम से ले सकते हैं। इसका लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करा दिया जाएगा और इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे भी अवेलेबल करा दिया जाएगा। ये देखिए पूरे दो तिरपन पेज का Notification है, तो पूरा Notification आपके साथ वीडियो के माध्यम से शेयर करना लगभग इम्पॉसिबल है। तो आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करके और अपनी पोस्ट के अकॉर्डिंग सारी जानकारियां इसमें से ले सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी इस Recruitment से जुड़ी हुई इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक और शेयर करें और इसी प्रकार की जानकारियां सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।